नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। तो विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। और जो आज हम जिस बुक को करने जा रहे हैं, ठीक है, आज हम जिस बुक को लेकर के आए हैं B H D L A B H D L A one three eight, यानी B H D L A one three eight का जो चैप्टर है उसमें क्या है, चैप्टर नंबर जो दो है, दो सेकंड है, चैप्टर नंबर सेकंड वैष्णव की फिसलन, हरिशंकर परसाई जी के द्वारा लिखा गया है जो व्यंग्य निबंध है वैष्णव की फिसलन, उसमें से हम एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को लेकर के आए हैं और आपको बताएंगे कि जब देखो जितने भी चैप्टर हैं BHDLA में, अगर हम पाँच या छः चैप्टरों की अगर मैं बात करूं, जो पहली यूनिट है उसमें जो पहले छः चैप्टर हैं उसमें से आपको एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा। वो किसी भी क्वेश्चन का आपसे पूछ सकते हैं। जैसे पहला चैप्टर है पूस की रात, उसकी आपकी जो संरचना शिल्प पूछी जा सकती है, या जिस दूसरे चैप्टर को हम लेकर आए हैं इसकी भी कहीं ना कहीं संरचना शिल्प आ सकता है। जो बहुत बड़ा सवाल है उसका भी संरचना शिल्प पूछा जा सकता है। महादेवी वर्मा का जो है कहीं ना कहीं उससे भी पूछा जा सकता है, आपको कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है जीने की कला से। अगर हम राकेश मोहन जी की बात करें तो उनका जो उन्होंने एक कहानी लिख रखी, जो आत्मकथा उन्होंने लिख रखी है, आत्मकथा उन्होंने लिख रखी है, आत्मकथा जो उन्होंने जूठन लिख रखा, उससे भी संरचना शिल्प कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है। तो मेरा कहने का मतलब है पहले जो छः चैप्टर हैं उसमें एग्जाम में एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, एक ज़रूरी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा कि संरचना शिल्प क्या होता है। संरचना शिल्प का मतलब होता है जब भी आपसे पूछा जाएगा कि मान लीजिए हम जिस क्वेश्चन को लेकर के आए हैं वो हमारी बुक है BHDLA 138, ठीक है, BHDLA 138, और इसमें जो हम बात करेंगे BHDLA 138 के जो हमारा क्वेश्चन है वैष्णव के फिसलन की संरचना शिल्प का वर्णन कीजिए, यानी संरचना ए आपसे क्वेश्चन दूसरी तरह से भी पूछा जा सकता है कि वैष्णव की फिसलन का भाषा, भाषा शैली बताइए। भाषा से देखो जब भी आपसे संरचना शिल्प पूछा जाएगा तो उसमें आपको भाषा और उसकी शैली ही बतानी पड़ेगी। तो ठीक है, तो हमारी जो बुक है BHDLA 138 हिन्दी साहित्य और विविध विधाएँ, इसमें जो है चैप्टर नंबर दो है वैष्णव का फिसलन, और उसमें एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि वैष्णव की फिसलन की संरचना शिल्प बताइए। देखो जब सबसे पहले आप संरचना शिल्प लिखने के लिए जाएंगे तो सबसे पहले आपको बेसिक एक चीज़ करनी पड़ेगी। तो कोई भी क्वेश्चन जब हम शुरू करेंगे तो मैंने आपको पहले भी बता रखा है, किसी भी क्वेश्चन को लिखने से पहले हम क्या लिखते हैं, उसकी भूमिका लिखते हैं। यानी सबसे पहले हमें भूमिका का जिक्र करना पड़ेगा। और सबसे पहले जैसे इसमें क्वेश्चन पूछ रखा है कि वैष्णव की फिसलन निबंध की संरचना शिल्प, यानी इसकी भाषा शैली को हमें बताना है। और भाषा शैली यानी संरचना शिल्प लिखने के लिए सबसे पहले हमें भूमिका का जिक्र करना पड़ेगा। और हमें सबसे पहले अगला क्या लिखनी पड़ेगी, हमें भूमिका को लिखना पड़ेगा। और भूमिका किस चीज़ की भूमिका लिखेंगे, आप भूमिका में बताएंगे कि इसकी भाषा और इसकी शैली क्या है, भाषा और शैली होती क्या है। और जिस चैप्टर की हम बात कर रहे हैं कि वैष्णव की फिसलन जो हरिशंकर परसाई जी द्वारा लिखा गया व्यंग्य निबंध है, इस व्यंग्य निबंध की पहले हम भूमिका का जिक्र करेंगे। देखो कोई भी क्वेश्चन होगा सबसे पहले हम उसकी भूमिका के बारे में देखेंगे। तो भूमिका को आप किस प्रकार लिखेंगे कि हरिशंकर परसाई जी के द्वारा लिखित व्यंग्य निबंध की भाषा चुभती हुई भाषा में करती चोट करती, यानी कहने का मतलब हरिशंकर परसाई जी जी ने जो इस व्यंग्य निबंध को लिखा है उनकी जो भाषा है चुभती हुई चोट करती, यानी कहीं कहीं उन्होंने ऐसा व्यंग्य किया है तो कहीं कहीं जो चुभती हुई है, यानी कहीं कहीं उन्होंने व्यापारियों पर जिस प्रकार व्यंग्य किया या जो धर्म में पाखंड फैला हुआ, जो पाखंडी लोग हैं उन लोगों पर जिस प्रकार से अगर मैं बात करूँ जिस प्रकार से उन्होंने चुभती हुई भाषा में कहीं कहीं वो गहरी चोट करता है। इस व्यंग्य निबंध की रचनाओं की सफलता के पीछे सबसे बड़ी चीज़ है लेखक की पैनी नज़र और उसके कुछ जिससे कुछ छिपा नहीं रहता। अगर हम देखें तो हरिशंकर परसाई जी के अगर हम इस व्यंग्य निबंध को देखते हैं तो उन्होंने उनकी जो ये व्यंग्य संग्रह है उसके पीछे जो उनकी लेखक की पैनी नज़र, अगर देखें तो हरिशंकर परसाई जी हैं जो हैं उन्होंने जिस प्रकार अगर हम बात करें धर्म में जो आडंबर फैला है या पाखंड फैला है, जो ऐसे लोग हैं जो धर्म का सहारा लेकर के व्यापार करते हैं या किसी ऐसे काम को करते हैं जो कहीं के धर्म के चश्मे से या धर्म के द्वारा उसको सही ठहराने की कोशिश करते हैं या सही बताने की कोशिश, ऐसे जो धर्म का सहारा लेकर के अगर हम बात करें जैसे भ्रष्टाचार करते हैं, करप्शन करते हैं, सूदखोरी का काम करते हैं, यानी कहने का मतलब है जो धर्म का सहारा लेकर के गलत कामों को कर रहे हैं, कहीं कहीं हरिशंकर परसाई जी के ने इस रचना में वो दिखाया है। और कहीं कहीं हरिशंकर परसाई जी की अगर हम रचनाओं के देखेंगे तो क्या एक बड़ी सफलता कि हरिशंकर परसाई जी ऐसे व्यंग्यकार हैं, उनकी नज़र से कोई भी चीज़ छुप नहीं सकती है, यानी कोई भी चीज़ छुप कर भी हरिशंकर परसाई जी के नज़र से कभी छुपी नहीं रही। कहने का मतलब है हमारे जो लेखक हरिशंकर परसाई जी, इनकी नज़र से कोई भी ऐसी भी चीज़ जो छुपी हुई वो भी कहीं कहीं छुप नहीं सकती। जिस प्रकार हम धर्म में आडंबर फैला, जिस प्रकार वैष्णव नाम का व्यक्ति कहीं कहीं धर्म का सहारा लेकर के और, और सारे गलत कार्यों को करता है और कहीं कहीं सूदखोरी का काम करता है और भगवान विष्णु को जिस प्रकार नाम लेकर ये सारे काम करता है, उसी प्रकार अगर हम बात करें तो हरिशंकर परसाई जी ने कहीं कहीं इस बात को देखा है कि समाज में ऐसे भी लोग बने हुए हैं और समाज में ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो धर्म का सहारा लेकर, जो रिलीजन का सहारा लेकर कहीं न कहीं सारे गलत कामों को या दो नंबर के कामों को या हम बात करें यानी भ्रष्टाचार और करप्शन को कहीं न कहीं धर्म के सहारे कहीं न कहीं कर रहे हैं, उन लोगों पर कहीं न कहीं हरिशंकर परसाई जी ने इस व्यंग्य निबंध में गहरी चोट की है। वैष्णव की फिसलन में चरित्र विधान और संवाद योजना के कारण कहानी में गुण, यानी वैष्णव के फिसलन अगर देखें तो इसमें चरित्र विधान है, कहीं न कहीं इसमें हरिशंकर परसाई जी ने चरित्र विधान यानी कहीं न कहीं किसी के कैरेक्टर को बताया है। दूसरा संवाद योजना, इसमें जो वैष्णव है जिस प्रकार भगवान विष्णु से बात करता है, जिस प्रकार जो वैष्णव है अपने जो होटल में उनके लोग आते हैं उनसे जो बात करता है, इसकी संवाद योजना के कारण भी यानी जो इसमें संवाद किया जाता है और जो इसमें कैरेक्टर है विधान, चरित्र विधान, उसके कारण कहीं न कहीं इस व्यंग्य निबंध में हमें कहानी के गुण भी देखने को मिलते हैं।
निबंध के संबंध में जो भी दूसरा महत्वपूर्ण तथ्य है उसकी भाषा। अगर हम इसकी भाषा की बात करें, इसकी भाषा में कई रूपों में देखने को मिलती है। इसमें अंग्रेजी के शब्द हैं, संस्कृत के शब्द हैं, उर्दू के शब्द हैं, यानी हमें कई इसकी जो भाषा है काफ़ी बेहतर भाषा है, कई शब्द इसकी भाषा जो हमें देखने को मिलती है। दूसरा हम इसकी बात करेंगे कि इस व्यंग्य निबंध में अगर हरिशंकर परसाई जी को बात करते हैं तो कहीं ना कहीं वो भाषा में देखेंगे, यानी व्याकरणनिष्ठ भाषा नहीं बोलते, आधे अधूरे शब्दों का वाक्य करते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो जो व्याकरणनिष्ठ भाषा या जो हम कहें कि कहीं ना कहीं कर्ता क्रिया जो संबंधी नियम होते हैं, उन नियमों को कहीं ना कहीं हरिशंकर परसाई जी हमें इस व्यंग्य निबंध में तोड़ते हुए नजर, यानी व्याकरण की जो सीमा है उससे भी परे जाकर के कहीं ना कहीं व्यंग्य करते हैं और व्याकरण के नियमों को कहीं ना कहीं हमें हरिशंकर परसाई जी यहाँ पर उसको तोड़ते हुए भी नजर आते हैं। इस प्रकार वह शाब्दिक जो अर्थ या उनकी शिल्पगत विशेषताएं हैं, भाषा की जो मान्यता होती है उसको भी कहीं ना कहीं हमें लांघते हुए, यानी व्याकरण की जो सीमाएं हैं या जो चरित्र विशेषताएं या शिल्प है या भाषा में जो मान्यता होती है, कहीं ना कहीं जो भाषा में बोलने के जो मापदंड नाप तैयार किए गए या व्याकरण के जो मापदंड हैं उन मापदंडों से कह करके आधे अधूरे शब्दों में इस प्रकार व्यंग्य करते हैं हरिशंकर परसाई जी कि उनका व्यंग्य बहुत ही खूबसूरत व्यंग्य है, बहुत ही बेहतर व्यंग्य करते हैं। यानी कहीं ना कहीं अगर मैं बोलूँ कि वो शब्दों की सीमा से परे जाते हैं, व्याकरणनिष्ठ व्याकरणों का परहेज करते हुए भी कहीं ना कहीं व्यंग्य करते हुए हमें दिखाई देते हैं। इस निबंध में हिंदी के जो हम बात करें हिंदी के जो जातीय गद्य खड़ी बोली का कहीं ना कहीं इसमें उन्होंने, अगर इस व्यंग्य निबंध में देखूं तो कहीं ना कहीं इसमें हरिशंकर परसाई जी कहीं ना कहीं हिंदी गद्य की जो खड़ी बोली है उसका संपूर्ण क्षमता के साथ, ऊर्जा के साथ और जुझारूपन के साथ, इसमें हरिशंकर परसाई जी की अगर जो हमें शैली देखने को मिलती है बहुत जुझारू टाइप की शैली, यानी कहीं ना कहीं एक अगर बात करें कि समाज में जो भ्रष्टाचार है, जो करप्शन है, जो लोग धर्म का सहारा लेकर इस सारे काम को कर रहे हैं, उनके लिए उनको कहीं ना कहीं जुझारूपन हमें इसमें देखता है कि कहीं ना कहीं उनका पर्दाफाश करते हुए या उनको कहीं ना कहीं पर्दाफाश करते हुए या उनका चरित्र कैरेक्टर कैसा है या जिस जो लोग धर्म का सहारा लेकर कर भ्रष्टाचार कर रहे हैं उनको कहीं ना कहीं उनको समाज के सामने पर्दाफाश उनका कर रहे हैं। अन्य निबंधकारों से अगर हरिशंकर परसाई जी की देखें तो उनमें कहीं ना कहीं हरिशंकर परसाई जी के व्यंग्य में कहीं ना कहीं हमें भिन्नता भी नजर, हरिशंकर परसाई जी के अगर जो हम भाषा शैली की बात करेंगे उसमें व्यंग्यात्मक है। अगर इसकी हम शैली की बात करेंगे तो इसमें हमें व्यंग्यात्मक शैली देखने को मिलती है और उनकी अलग विशेषताओं के कारण इसकी विवेचना और विश्लेषण भी को कहीं ना कहीं हम आसानी से कह सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अभी तक जो मैंने आपको बताया ये हम इसको क्या लिखेंगे, भूमिका में लिखेंगे। देखो जब भी क्वेश्चन आपको आएगा किसी भी चैप्टर का पूछा जाता है कि आपको संरचना शिल्प बताना है तो आपको उसमें दो चीज़ें बतानी पड़ेगी। पहला आपको क्या बताना पड़ेगा, इसकी शैली क्या है, दूसरा इसकी भाषा कैसी है। शैली का मतलब होता है कि इसमें जो कहानीकार है या निबंधकार है, रचनाकार है या व्यंग है, निबंध है या कहानी है या आत्म आत्मकथा है या एकांकी है, जो भी है उसमें शैली कैसे, वो जैसे हमारा जो पहला चैप्टर है पूस की राख है, यथार्थवादी शैली है। हमारा जो व्यंग निबंध है, इसको कहीं न कहीं व्यंगात्मक शैली में, इसमें कहीं न कहीं हरिशंकर परसाई जी वैष्णव के द्वारा ऐसे लोगों पर व्यंग करते हैं जो धर्म का सहारा लेते हैं। यानी कहीं के हरि व्यंग शैली का मतलब होता है कि आप किसी पर, जब आप किसी पर कटाक्ष करते हैं, जब आप, आपके कहने का अंदाज क्या है, या आप किस शैली में बात करते हैं, यानी उसी शैली यानी आपके कहने का अंदाज क्या है, आप किस अंदाज से कह रहे हैं और आपके कहने का उद्देश्य क्या है, उसी को बोला जाता है कहीं ना कहीं शैली। तो इस चैप्टर में हरिशंकर परसाई जी की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं उन्होंने व्यंग्यात्मक शैली में प्रयोग किया है। देखो जब भी क्वेश्चन आएगा सबसे पहले आपको क्या लिखना पड़ेगा, भूमिका लिखनी पड़ेगी। उसके बाद जो हम दूसरी बात लिखेंगे शैली की बात करें तो शैली जब आप लिखेंगे तो उसमें क्या लिखेंगे, सबसे पहले बताइए शैली क्या होती है। पहले आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि शैली क्या होती है, ठीक है। देखो हम शैली की बात करते हैं। देखिए शैली, देखिए हरिशंकर परसाई की शैली पर विचार करने के लिए भाव प्रधान और विचार प्रधान तथा व्यक्तिनिष्ठ और विशेष निबंध जैसी कसौटियों की श्रेणियों में तो को छोड़ना पड़ेगा। यानी कहेंगे हरिशंकर परसाई जी की अगर हम शैली पर विचार करेंगे तो हमें भाव प्रधान ऐसी शैलियाँ जिनमें भाव बहुत ज़्यादा, जो भावनात्मक होती हैं शैलियाँ, या ऐसी शैलियाँ जो विचार प्रधान शैलियाँ हैं, या व्यक्तिनिष्ठ शैली यानी किसी व्यक-, खास व्यक्ति की बात की जाती है या किसी विषय को लेकर के शैलियों में बात की, इन सारी जो कसौटियाँ होती हैं इनको कहीं न कहीं हमें छोड़ना पड़ेगा। और कहीं कि अगर मैं बात करूँ हरिशंकर परसाई जी के निबंध में आकर, निबंधों में अगर शैली की अत्यंत समाविष्ट करना हो तो उसे व्यंग्यात्मक शैली में माना जाएगा। मैं अगर बात करूँ कि किसी भी निबंध में, कहानी में, नाटक में या एकांकी में या व्यंग में या आत्मकथा में अगर कोई भी कहानीकार रचनाकार अपनी रचना को जिस शैली में लिखता है, जिस शैली का मतलब है जिस अंदाज में लिखता है, उसके कहने का अंदाज क्या है, क्या वह समाज पर कटाक्ष कर रहा है या समाज की हकीकत को बयां कर रहा है, क्या वो बहुत भावुक होकर बातें लिख रहा है। शैली का मतलब होता है कि हमारा अंदाज कैसा है, जो हम अपने एक्सप्रेशन है, जो हम अपने भाव या विचार व्यक्त कर रहे हैं। देखो बहुत सारे लोग आपने देखा शैली से ऐसे समझोगे, बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जो बहुत भावुक होकर के बात करते हैं, बहुत लोग ऐसे होते हैं कि बात बात में बहुत दयालु दया दिखाते हैं, बहुत लोग भावुक होकर के बात करते हैं। कोई कोई आपको मिला होगा जो बहुत गुस्से से बात करता है, उन लोगों में देख जब बात करोगे तो उनमें लगेगा वीरता की बातें करते हैं, कुछ लोग करुणा के साथ बातें करते हैं, बहुत लोग भावनात्मक है, कुछ लोग जब बात करते हैं बहुत वात्सल्य, वात्सल्य हमें देखने को मिलता है कि ममता का भाव बहुत देखने, तो वही शैली का मतलब होता है कि आप जब किसी चीज़ को कहते हैं या आप किसी चीज़ को लिखते हैं तो आपका कहने का अंदाज क्या है, अंदाज का मतलब होता है शैली। देखो सबसे पहले हम जब भी क्वेश्चन आएगा कि किसी भी चैप्टर का आ गया कि इसकी संरचना शिल्प लिखिए, यानी आपको क्या लिखना है, भाषा लिखनी है और इसकी आपको शैली लिखनी है। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, भूमिका लिखें। भूमिका के बाद हम लिखेंगे शैली। शैली में जो मैंने अभी चीज़ों को बताया इसको ही आपको शैली में लिखना है, यानी जिस चैप्टर में होगा उसमें लिखोगे कि हरिशंकर परसाई जी हैं या प्रेमचंद्र हैं या राकेश मोहन हैं, जिस भी चैप्टर से पूछा जाएगा आप बताओगे कि कहीं न कहीं उन्होंने जिस शैली का प्रयोग किया है। तो सबसे पहले आप बताओगे कि शैली क्या होती है। उस चैप्टर में आप डिसाइड करोगे कि इस चैप्टर में लेखक ने कौन सी शैली का यूज किया है। शैली जब डिसाइड हो जाएगी कि उस इतिहासकार ने, या हम बात करें कि लेखक ने या लिखने वाले ने, या हमारा जो कवि है, जो राइटर है, उसने कौन सी शैली यूज की। तो हम इस चैप्टर की बात करेंगे कि जो वैष्णव की फिसलन है उसमें हरिशंकर परसाई जी ने व्यंग्यात्मक शैली, यानी कहीं न कहीं वो वैष्णव के द्वारा समाज में ऐसे लोगों पर व्यंग करते हैं या ऐसे लोगों पर कटाक्ष करते हैं जो समाज में, अगर मैं बात करूं कि गलत काम करने के लिए, नंबर दो का काम करने के लिए, या मैं अगर कहूँ भ्रष्टाचार करने के लिए, करप्शन करने के लिए कहीं न कहीं धर्म का सहारा लेते हैं, किसी रिलीजन का सहारा लेकर के अपने गलत कार्यों को कहीं न कहीं वो सही ठहराने की कोशिश करते हैं या धर्म के आ, के द्वारा कहीं न कहीं उसको जस्टिफाई करने की बात करते हैं। तो ऐसे लोगों पर हरिशंकर परसाई जी ने इसमें उन पर व्यंग्य किया है। तो उन्होंने व्यंग्य कैसे किया, ध्यान दीजिएगा कि व्यंग्यात्मक शैली है इसमें और व्यंग्य कैसे किया। सुनो, वैष्णव करोड़पति है, भगवान विष्णु का मंदिर है, जायदाद लगी हुई है, भगवान भगवान सूदखोरी करते हैं और ब्याज पर कर देते हैं। इस प्रकार टूटे फूटे शब्दों में अगर मैं बताऊं तो इसमें ना तो कर्ता है ना तो क्रिया है, कहीं क्रिया गायब है। इस प्रकार हरिशंकर परसाई जी की शैली में अधूरापन भी हमें देखने को। जिस प्रकार वो, अगर मैं बात करूं, जिस प्रकार हमने शुरू में बात की कि हरिशंकर परसाई जी व्याकरण का बहुत परहेज करते हैं, व्याकरण को नहीं देखते हैं, यानी व्याकरण निष्ठ बहुत व्याकरण की बात नहीं करते हैं, आधे अधूरे शब्दों में कहीं कहीं उनकी बात पूरी भी हो जाती है। यानी हरिशंकर परसाई जी को देखें तो कहीं कहीं व्याकरण का परहेज करते हुए व्याकरण निष्ठ भाषा नहीं बोलते हैं, फिर भी उनकी जो बात होती है बहुत मार्मिक बातें होती हैं, यानी बहुत कहीं कहीं चोट करती है और कहीं कहीं उनका जो व्यंग है, जहाँ व्यंग करते हैं उस तक कहीं कहीं हमारे वो व्यंग पहुँचते हुए दिख भी रहा है। और अगर मैं बात करूँ जिस प्रकार वो बोलते हैं कि वैष्णव करोड़पति है, भगवान का विष्णु का मंदिर है, जायदाद लगी है और भगवान सूदखोरी करते हैं और ब्याज पर कर्ज देते हैं, तो कहीं न कहीं इस प्रकार की कहीं न कहीं वो वैष्णव के द्वारा कहीं न कहीं वो क्या कर रहे हैं, व्यंग कर रहे हैं। और उनकी शैली में क्या, ये हमें व्यंगपन इस इन वाक्यों में और इन लाइनों में कहीं न कहीं चैप्टर में जो वो बोलते हैं उनमें हमें व्यंग दिख भी रहा है। यानी हम एग्जाम्पल के साथ बता रहे हैं कि जिस प्रकार उन्होंने कुछ लाइनों को, जैसे हमने यहाँ पर बताया कि वो कह रहे हैं कि एक प्रकार से व्यंग कर रहे हैं। अगला सुनो, निबंध प्राय वर्णात्मक शैली, विवेचनात्मक शैली में लिखे जाते हैं, परंतु हरिशंकर परसाई जी की एक अन्य शैली दिखाई देती है, व्यंग्यात्मक। जो निबंध होता है, अगर हम बात करें निबंध की बात करें तो निबंध जो सामान्यतः वर्णात्मक शैली, यानी जब आपने निबंध देखोगे मोस्टली उसमें किसी चीज़ को डिटेलिंग में लिखा जाता है, उसका वर्णन किया जाता है, या भावनात्मक या भावना भावना किसी को भावना व्यक्त की जाती है। जैसे आपने निबंध देखा होगा कि उसमें बहुत सारे हम निबंधों को देखते हैं कि आपको निबंध जैसे विज्ञान पर निबंध है, महँगाई पर निबंध है, बेटियों के लिए निबंध है, भ्रष्टाचार पर निबंध है, अपनी भावना को और वर्णन होता या किसी चीज़ की हम विवेचना करते हैं या अपनी बातों को, लेकिन ये जो व्यंग निबंध है इसमें कहीं कहीं हरिशंकर परसाई जी की हमें एक अन्य शैली दिखाई देती है, जो निबंध की सामान्यतः शैली मानी नहीं जाती, उन्होंने इस निबंध को व्यंग की शैली में कहीं कहीं कटाक्ष इसमें हमें करते हुए देखते हैं। अगला परसाई जी के विषय का वर्णन करने से बचते हैं, यानी हरिशंकर परसाई अगर इस निबंध में देखें तो कहीं न कहीं वर्णन करने से या इसको बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में बताने से कहीं न कहीं हमें बचते हुए देखते हैं। उनकी व्यंग्यात्मक शैली की अगर बात करें तो भक्तिकालीन संत कबीर से अधिक प्रभावशाली है। अगर हम भक्तिकालीन जो कवि हैं कबीर, कबीर की अगर बात करें तो कबीर जब व्यंग करते हैं, कबीर की भी अगर मैं कबीर जी की बात करूं तो भी जब व्यंग करते हैं उन वो कहीं न कहीं व्यंग तो करते हैं, लेकिन कहीं न कहीं उनमें मनोरंजन के साथ व्यंग करते हुए हमें कहीं न कहीं दिखते हैं और कहीं न कहीं कबीर जी का जो मनोरंजन के लिए व्यंग नहीं करते हैं। उसी प्रकार हर कबीर जो हैं वो अगर वो व्यंग करते हैं तो मनोरंजन के लिए व्यंग करते हैं, लेकिन हरिशंकर परसाई जी व्यंग में कभी मनोरंजन के उद्देश्य से व्यंग नहीं करते हैं। और हरिशंकर परसाई जी जब व्यंग करते हैं तो उनका जो विरोधी है या जो प्रतिपक्षी है उस पर ऐसा व्यंग करते हैं कि वो बेचारा तिलमिला जाता है, बिल्कुल व्या-, व्याकुल हो उठता है। तो अगर मैं कहूँ तो हरिशंकर परसाई जिस प्रकार से व्यंग करते हैं अपने विरोधी को अपने व्यंग के द्वारा, व्यंग बाणों के द्वारा कहीं न कहीं उसे परास्त करते हुए हमें नजर आते हैं। अगर हम हरिशंकर परसाई जी की बात करें तो उनकी व्यंग्यात्मक शैली में इतनी, इतनी अच्छी है या व्यंग्यात्मक शैली में इस प्रकार से व्यंग करने में उनको महारत हासिल है या उनकी इतने अयोग्यता है, कहीं न कहीं व्यंगों के द्वारा ही अपने पर जो प्रतिपक्षी है, जो प्रतिद्वंदी उसको कहीं न कहीं व्यंग से कहीं न कहीं परास्त करते हुए हमें नजर आते हैं। अब हम बात करेंगे, जैसे हमने व्यंग्यात्मक शैली की बात की तो हमने बताया कि व्यंग्यात्मक शैली कैसी थी। तो व्यंग्यात्मक शैली का हमने जिक्र किया, देखो सबसे पहले हमने भूमिका लिखी और भूमिका के बाद हमने लिखा शैली, और शैली की से हमसे निकली क्यों, कौन सी शैली थी इस चैप्टर में, व्यंग्यात्मक शैली थी। अब हम व्यंग्यात्मक शैली को डिसाइड करेंगे कि उन्होंने किस किन पर व्यंग किया है। देखो इस व्यंग्यात्मक शैली में अगर मैं बात करूं तो कहीं न कहीं व्यापारियों पर व्यंग करते हुए नजर आते हैं। तो हम बात करेंगे उन्होंने किस पर व्यंग किया है, तो व्यापारियों पर व्यंग किया है। जो ऐसे व्यापारियों पर व्यंग किया है, ऐसे व्यापारी जो कहीं न कहीं धर्म का सहारा लेकर के कहीं न कहीं भ्रष्टाचार कर रहे हैं, करप्शन कर रहे हैं और धर्म का सहारा लेते हैं। देखो उन्होंने क्या किया, व्यापारियों पर व्यंग। देखो ठीक है, तो आपको दिख रहा होगा व्यापारियों पे ये यहाँ देख लीजिए। देखिए इस व्यंग निबंध में हरिशंकर परसाई जी का व्यंग आक्रोश उन व्यापारियों पर, यानी अगर देखें इस व्यंग निबंध में हरिशंकर परसाई जी का जो पूरा व्यंग है या जो पूरा आक्रोश है, कहीं न कहीं हमें उन व्यापारियों पर या उन व्यापार करने वाले छोटे बड़े व्यापारियों पर जाता है जो अपनी सुविधा के लिए, जो अपनी सुविधा के लिए कहीं न कहीं धर्म का सहारा लेते हैं या अपने व्यवसाय करने के लिए उसको अपने धर्म से जोड़ते हैं। उनकी व्यंग शैली की विशेषता यह है कि वह शत्रु और मित्र के बीच में कहीं न कहीं अंतर को कहीं न कहीं हमेशा ध्यान रखते हैं। इससे हरिशंकर परसाई जी का व्यंग कहीं न कहीं अधिक सार्थक बन जाता है। यानी हरिशंकर परसाई जी की हमने देखा व्यंग्यात्मक शैली, तो हम इस बात करेंगे कि उन्होंने इस चैप्टर में किस पर व्यंग्य किया है, किस पर कटाक्ष कर रहे हैं। तो कहीं न कहीं हम इस चैप्टर में आप सबको पता है कि कहीं न कहीं वो व्यापारियों पर व्यंग्य करते हुए हरिशंकर परसाई जी यहाँ पर नजर आते हैं। तो इसमें अगर हम व्यंग्य की बात करें तो उनकी शैली कैसे है, व्यंग्यात्मक शैली। और कहीं न कहीं उन्होंने व्यंग्यात्मक शैली और व्यंग्यात्मक शैली में कहीं न कहीं वो सारा अपना आक्रोश, सारा गुस्सा या सारा व्यंग उन व्यापारियों पर हमें करते हुए नजर आते हैं जो अपनी सुविधा के लिए, जो अपने कहीं न कहीं निजीपन के लिए और जो कहीं न कहीं अपने फायदे के लिए कहीं न कहीं धर्म का सहारा लेते हैं या अपने व्यापार को उससे धर्म से जोड़ने का कहीं न कहीं कोशिश करते हैं। और हरिशंकर परसाई जी के व्यंग्यात्मक की विशेषता यह है कि कहीं न कहीं वो शत्रु और मित्र में अंतर को कहीं न कहीं बताते हैं। और हरिशंकर परसाई जी का व्यंग कहीं न कहीं हमें लगता है कि बहुत ज़्यादा सार्थक हमें यहाँ दिखता है। अब हम कुछ और बातें करेंगे इसमें चैप्टर के अकॉर्डिंग। देखो हरिशंकर परसाई जी की व्यंग की विशेषता क्या है। हरिशंकर परसाई जी की अगली हमारी हेडिंग बनेगी हरिशंकर परसाई जी के व्यंग की विशेषता क्या है। तो हरिशंकर परसाई जी का जो व्यंग है उसकी विशेषता क्या है। पहली बात क्या, हरिशंकर परसाई जी को, को बड़ा व्यंग्यकार इसलिए माना जाता है क्योंकि उन्होंने व्यंग को एक नई दिशा दी। जैसे पहली विशेषता हरिशंकर परसाई जी के अगर हम व्यंग की बात करें तो कहें कि हरिशंकर परसाई जी ने व्यंग को एक नई दिशा और एक नई दशा प्रदान की, एक नई पहचान दी, यानी व्यंग की एक नई विधा, यानी व्यंग को भी कहीं कहीं उन्होंने जिस प्रकार निबंध की शैली में लिखा, वैसे मोस्टली जो व्यंग होते निबंध की शैली में लिखे नहीं जाते थे, लेकिन ठीक है, लेकिन फिर भी अगर हम व्यंग की बात करें तो कहीं कहीं उन्होंने व्यंग्यात्मक शैली को कहीं कहीं अगर हम बात करें तो उसको नई दिशा और नई पहचान देने का कार्य किया है, पहली बात। दूसरी बात है हरिशंकर परसाई जी के व्यंग की जो रचना है, की रचना ही नहीं की है, वरना उन्होंने वह विवेक भी दिया है जिससे हम व्यंग के नाम पर प्रचलित फूहड़ता से सार्थक और स्वस्थ व्यंग करते हैं। अगर हम बात करें आज, जैसे हम बात करें समाज में बात करें तो अगर कोई हंसी मजाक करता है, किसी पर व्यंग करता है, किसी पर कटाक्ष करता है, तो उसमें फूहड़ता या कहीं न कहीं भद्दापन या अश्लीलता भी हमें कहीं न कहीं नजर आती है। तो कहीं कहीं हरिशंकर परसाई जी का जो व्यंग है वो कहीं न कहीं उस व्यंग बहुत सार्थक व्यंग है, स्वस्थ व्यंग है, यानी समाज पर वो जब व्यंग करते हैं उसमें हमें किसी प्रकार की फूहड़ता या अश्लीलता या बदतमीजी अगर मैं कहूँ तो नज़र नहीं आती। हरिशंकर परसाई जी की जो रचना है इतनी बेहतर रचना है, इतने अच्छी तरीके से व्यंग करते हैं कि कहीं न कहीं उसमें जो फूहड़ता या बदतमीजी या कहीं न कहीं अश्लीलता होती है वो हमें नहीं, बल्कि स्वस्थ व्यंग्य या स्वस्थ हास्य या स्वस्थ हास्य व्यंग हमें कहीं न कहीं हमें देखने को मिलता है। हरिशंकर जी की यही, हरिशंकर परसाई जी की यही बातें कहीं न कहीं उनको अन्य व्यंग्यकारों से कहीं न कहीं एक अलग शैली में और कहीं न कहीं एक अलग बनाने, व्यंग्यकार बनाने में कहीं न कहीं प्रमुख हमें लगते हैं। तीसरी बात एक है कि हरिशंकर परसाई जी के व्यंग में हास्य व विनोद की सीमा में बंधे रहकर व्यंग कर के मुक्त कर देते। यानी हरिशंकर परसाई जब व्यंग करते हैं तो कहीं कहीं हास्य जो है या विनोद जो बना उसकी सीमाओं में बंधे होकर के कहीं कहीं व्यंग को मुक्त कर देते हैं और एक महान और गंभीर सामाजिक लक्ष्य, यानी हरिशंकर परसाई जी जब व्यंग करते हैं मात्र हास्य के लिए, हंसी मजाक के लिए कभी भी व्यंग नहीं करते, बल्कि वो अपने व्यंगों के द्वारा और अपने कटाक्षों के द्वारा और अपने व्यंग्यात्मक शैली के द्वारा कहीं न कहीं समाज में जो गंभीर से गंभीर बातें होती हैं या जो लक्ष्य होते हैं, यानी गंभीर से गंभीर बातों को कहीं न कहीं वो व्यंगों के द्वारा, हंसी मजाक के द्वारा कहीं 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 उन बातों को भी समाज के सामने रखने का प्रयास करते हैं। तो अगर इसमें देखेंगे कि एक बड़ी समस्या है समाज में जी, जो लोग धर्म का सहारा लेते हैं, जो रिलीजन का सहारा लेकर के कहीं कहीं व्यापार करते हैं या कहीं कहीं अपने गलत चीज़ों को धर्म से जोड़ने का प्रयास करते हैं, तो उन लोगों पर हरिशंकर परसाई जी ने जो यहाँ पर व्यंग्य किया, एक गंभीर समस्या को उन्होंने हंसी मजाक और हास्य के साथ जिस प्रकार यहाँ पर प्रस्तुत किया है, वो बहुत ही देखें तो उनकी व्यंग्यात्मक शैली को कहीं कहीं उन्हें एक नया प्रदान किया। और समाज में जो गंभीर मुद्दे हैं, जो क्रिटिकल इशू हैं, जिन जिन पर लोग बात नहीं करते, उसको भी कहीं कहीं हरिशंकर परसाई जी हंसी मजाक के साथ कहीं कहीं हमें यहाँ बताते हुए नजर आते हैं। अगली बात करें हरिशंकर परसाई जी के अगर हम विशेषताओं की बात करें तो हरिशंकर परसाई जी के जी के अवसर अनुकूल व्यंग्य, यानी हरिशंकर परसाई जी अगर हम बात करें तो अवसर अनुकूल बात करते हैं, यानी जैसा अवसर होता है, जैसा परिवेश होता है या जैसा वातावरण होता है, उसी के अनुकूल वो हमें व्यंग्य करते हैं। यानी जितने तेवर की ज़रूरत है उतना ही वो व्यंग्य करते हैं, यानी कहीं कहीं बातों को बढ़ा चढ़ा करके या बातों को ज़्यादा बता करके वो हमें व्यंग्य करते हुए नहीं दिखते हैं। कहीं कहीं विषय अनुकूल और कहीं कहीं सभी पक्षों का सहारा लेकर और सावधानी पूर्वक, यानी हरिशंकर परसाई जी अगर हम बात करें तो अवसर के अनुकूल, वातावरण और कहीं कहीं भाव के अनुकूल, यानी उतना ही तेवर कहीं हरिशंकर परसाई जी दिखाते हैं जितना उनको तेवर दिखाने की जरूरत नहीं रहती है। और कहीं कहीं अगर व्यंग करते हुए कहीं कहीं सभी पक्षों का हरिशंकर परसाई जी सावधानी पूर्वक कहीं कहीं उसका सहारा लेते हैं और कहीं कहीं व्यंग करते हुए समय हर पहलू को बड़ी बारीकी से देखते हैं, यानी व्यंग किसी को खराब न लग जाए या व्यंग कहीं कहीं अलग दिशा में ना चला जाए, कहीं कहीं इन सभी पक्षों का कहीं कहीं हरिशंकर परसाई जी बड़ी बारीकी से उसकी नज़र रखते हैं। अगली बात करें हरिशंकर परसाई जी के व्यंग्य की विशेषताएं क्या देखिएगा। हरिशंकर परसाई जी अपने व्यंग्य के द्वारा, हरिशंकर परसाई जो हैं वो जी जो हैं अपने व्यंग्य के द्वारा कहीं के अपने प्रतिपक्षी की पूरी तरीके से धज्जी उड़ा देते हैं, यानी कहीं कहीं व्यंग्य जिस पर भी करते हैं तो हरिशंकर परसाई जी उस जो उनका प्रतिपक्षी है, जो विपक्षी है, जो अपोजिट वाला जो व्यक्ति है उसकी धज्जियां उड़ाते हैं हमें, यानी कहीं कहीं उसका पर्दाफाश करते हैं, यानी जिस पर भी व्यंग्य करते हैं इस तरह से व्यंग्य करते हैं। और हरिशंकर परसाई जी जब व्यंग्य करते हैं तो कहीं कहीं चिकोटी काट करके हल्का मीठा सा दर्द ऐसा व्यंग्य करते हैं, कहीं कहीं उसको मीठा सा भी लगता है और कहीं कहीं वो जो जो ढोंग होता है उसको भी कहीं कहीं दिखाते हैं, यानी कहीं कहीं वो तो कभी माखौल उड़ा ऐसे भी उड़ाते हैं कि जैसे मीठी छुरी की तरह काम करता है, यानी जब वो किसी का व्यंग करते हैं तो मीठी छुरी सा लगता है, यानी कि हरिशंकर परसाई जी जब व्यंग करते हैं तो कहीं कहीं अपने विपक्षी और जो होता है उसको कहीं कहीं सरेआम नंगा कर देने से भी नहीं चूकते। यानी हरिशंकर परसाई जी जिस पर भी व्यंग करते हैं उसका कहीं कहीं पर्दाफाश कर देते हैं। और कहीं कहीं हरिशंकर परसाई जी की व्यंग की विशेषता यही है कि उनका जो व्यंग है मीठी चूरी की, मीठी छुरी की तरह कहीं कहीं अगर हम देखें तो कहीं कहीं वो काम करता हुआ हमें देखता है। यानी हरिशंकर परसाई जी जब व्यंग करते हैं तो कहीं कहीं अपने प्रतिपक्षी का पूरा पर्दाफाश कर देते हैं और उसकी धज्जियां तक उड़ा देते हैं। और उनका हरिशंकर परसाई जी का व्यंग मीठी छुरी की तरह, यानी कहीं कहीं जिस प्रकार छुरी काम करती है और मीठी छुरी कहीं कहीं उनको मीठा मीठा और कड़वा कड़वा सा लगता है। यानी जब हरिशंकर परसाई जी व्यंग करते हैं तो उनका जो प्रतिपक्षी है तिल मिला करके क्रोधित होकर के गुस्सा होकर के रह जाता है, लेकिन बेचारा कुछ कर नहीं पाता। हरिशंकर परसाई जी के आगे उसकी एक भी नहीं चलती। कहीं कहीं हरिशंकर परसाई जी अपने प्रतिपक्षी का पर्दाफाश कर देते हैं। यानी जिस प्रकार उन्होंने यहाँ पर वैष्णव के द्वारा कहीं कहीं उन्होंने उन व्यापारियों पर व्यंग्य किया है जो कहीं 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 करप्शन के लिए, सूदखोरी के लिए कहीं कहीं भगवान का सहारा लेते हैं या धर्म का सहारा लेते हैं या वो लोग रिलीजन का सहारा लेते हैं। देखो अब हम बात करें, हमने अभी तक शैली की बात की थी, ठीक है, अब हम बात करेंगे भाषा की बात करें। देखो जब आप भाषा लिखोगे तो सबसे पहले बताओगे कि इस चैप्टर में भाषा किस प्रकार की है, ठीक है। सबसे पहले ये जो पूरा एक ही क्वेश्चन लेकर के मैं आया हूँ कि वैष्णव की फिसलन में उसकी भाषा शैली बताए। जो जिस फॉर्मेट में मैं बात कर रहा हूँ, जो आपको मैं फॉर्मेट दिखा रहा हूँ, इसी फॉर्मेट में, इसी फॉर्मेट में जैसे मैंने बता रखा है, इसी फॉर्मेट में जितनी भी आप संरचना शिल्प लिखोगे या भाषा शैली लिखोगे, सेम इसी फॉर्मेट में सारी भाषा शैलियों को कहीं कहीं आपको लिखना पड़ेगा। जो पहला चैप्टर है, दूसरा चैप्टर है, तीसरा, चौथा और पांचवा चैप्टर है, अगर आप उसमें संरचना शिल्प लिखते हो तो कहीं कहीं इसी और इसी इसी में जो बात करेंगे कहीं कहीं इसी फॉर्मेट में इसी तरीके से आपको भाषा शैली लिखनी पड़ेगी। अब हमने शैली की बात, अब हम भाषा की बात करते हैं। हरिशंकर परसाई जी का अगर बात करें तो उन्होंने इस निबंध में किस प्रकार की भाषा की यूज किया, संस्कृत भाषा ही है कि अंग्रेजी भाषा है, हिंदी भाषा है कि लोकल भाषाओं का यूज किया है या ग्रामीण बोली का यूज किया है, शहरी भाषा का बात किया है। तो कहने का मतलब होता है जब भी आप किसी भी चैप्टर में पढ़ेंगे तो उसमें किस प्रकार की लैंग्वेज है उसी को हम कहीं ना कहीं भाषा में लिखते हैं। अब देखिए हरिशंकर परसाई जी ने इस निबंध में तत्सम तद्भव शब्दों का भी प्रयोग करते हैं। उर्दू अंग्रेजी के शब्दों का उन्होंने खूब प्रयोग दिखा दिखता है और कहीं कहीं अंग्रेजी के शब्दों का भी प्रयोग करते हैं। हरिशंकर परसाई इस निबंध में खड़ी बोली का भी हमें कहीं कहीं प्रयोग करते हुए देखते हैं। तो कहीं कहीं जब आप भाषा लिखेंगे तो जब भी आप भाषा लिखें, किसी भी चैप्टर की आप लिख रहे हैं तो उसमें आप क्या बताएंगे कि वो जो, जो राइटर है, जो रचनाकार है, जो कथाकार है, उसने किस प्रकार की भाषा, भाषा में सिर्फ आप इतना बताएंगे उसने किस प्रकार, किस किस, किस किस कौन कौन सी लैंग्वेज में, कौन कौन सी भाषाओं में उसमें उसने किस भाषाओं को शब्दों का यूज किया है। जैसे तत्सम तद्भव शब्दों का यूज करते हैं, बहुत सारे कहानीकार कथाकार होते हैं, मुहावरों का यूज करते हैं, लोकोक्तियों का यूज करते हैं, संस्कृत के शब्दों का यूज करते हैं, उर्दू के शब्दों का यूज करते हैं, इस प्रकार के शब्द, तो उसने कौन से प्रकार के शब्द, देखो प्रस्तुत निबंध के संबंध देखें तो हरिशंकर परसाई जी ने निम्नलिखित निम्न निम्नलिखित भाषा का प्रयोग, तो आपको अलग अलग, जैसे आपने लिखा भाषा, तो भाषा में आप क्या डिफाइन करके बताएंगे कि जो कहानीकार है, जो कथाकार है, उसने कौन कौन से शब्द, कौन कौन सी भाषा इसमें यूज की है, यानी लोकोक्तियाँ यूज की है कि मुहावरे यूज किया है, कि उसने तत्सम तद्भव शब्द यूज बोला है, या अंग्रेजी के शब्दों का यूज किया है, या संस्कृत के शब्दों का यूज किया है, या लोकल भाषा यानी ग्रामीण अंचल की भाषा या शहरी भाषा है या खड़ी बोली है, ब्रज भाषा है, राजस्थानी, तो इन चीज़ों को आप बताएंगे कि किस किन भाषाओं का यूज किया। फिर आप उनको अलग अलग डिफाइन करके बताएंगे कि जो उसने उर्दू के शब्द जो प्रयोग किए हैं वो कौन कौन से उर्दू के शब्द लिखे हैं, अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग किया है तो कौन कौन से लिखे हैं, संस्कृत के शब्दों का अगर प्रयोग किया है तो कौन कौन से संस्कृत के शब्दों का प्रयोग, बोलचाल की भाषा अगर प्रयोग किया है तो किस प्रकार की बोलचाल की भाषा हमें देखने को मिलती है। तो सबसे पहले देखते हैं कि हरिशंकर परसाई जी इसमें उर्दू के शब्दों का प्रयोग, तो आप सबसे पहले हेडिंग लिखेंगे उर्दू के शब्दों का प्रयोग। पहले हमारी हेडिंग बनी, जो मेन हेडिंग थी हमारी भाषा, इसकी जो सब हेडिंग बनेगी उसमें आप लिखेंगे उर्दू के शब्दों का प्रयोग है। ठीक है, जैसे आप लिखेंगे उर्दू के शब्दों का कौन कौन से उन्होंने प्रयोग किया। पहला क्या है, सूदखोरी। पहला जो शब्द उन्होंने यूज किया है उर्दू के शब्द क्या है, सूदखोरी। दूसरा उन्होंने जो उर्दू का शब्द कौन सा यूज किया है, कर्ज। तीसरा वलियत, चौथा मुनीम। यानी सूदखोरी, कर्ज, वलियत और मुनीम जैसे उन्होंने कि उर्दू उर्दू के शब्दों का प्रयोग हरिशंकर परसाई जी ने इस व्यंग्य निबंध में किया है। अब दूसरी आप दूसरा सब हेडिंग लिखेंगे आप अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग, यानी हरिशंकर परसाई जी ने इस व्यंग्य निबंध में किन अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग किया है, किन अंग्रेजी के वर्डों का प्रयोग किया है, आप उसमें लें। जैसे अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग कौन कौन सा है, ध्यान से देखिएगा, इसमें लिखा होगा जैसे उन्होंने black, bathroom, laundry, loan, tennis garden, non veg, stock, bar, cabaret, beer, अफसर आदि के अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग है। यानी जब आप भाषा लिखेंगे तो भाषा कौन-कौन सी भाषा यूज की गई तो आपने भाषा बताई। फिर अलग-अलग जो जैसे अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग, हिंदी के शब्दों का प्रयोग, उर्दू के शब्दों का प्रयोग, संस्कृत के शब्दों का प्रयोग, या अगर तत्सम तद्भव बोला है तो उन शब्दों को लिखो, मुहावरे बोला तो मुहावरे अलग बताओ कौन कौन सा मुहावरा बोला है, लोकोक्तियाँ बोले तो लोकोक्तियों को अलग अलग डिफाइन करके आपको कहीं न कहीं यहाँ पर लिखना होगा। अब आप लिखेंगे संस्कृत के भी शब्दों का बहुत ज़्यादा इसमें हमें व्यंग्य निबंध में देगा। अब संस्कृत के शब्द के प्रयोग किया है कौन कौन से, जैसे वैष्णव संस्कृत का शब्द है, आशीर्वाद संस्कृत का शब्द है, धर्म संकट संस्कृत का शब्द है, जैसे शाकाहार है, परमात्मा है, संष्टांग है, शुद्धात्मा है, सोमरस है, धर्मात्मा है, कृष्णावतार है, चीरहरण है आदि प्रकार के उन्होंने संस्कृत के शब्दों का प्रयोग किया है। फिर आप लिखेंगे बोलचाल की भाषा भी हमें दिखती है इस व्यंग्य निबंध में हरिशंकर परसाई जी की भाषा है, कैसी भाषा है, बोलचाल की भाषा है। ठीक है, और कहेंगे उन्होंने शुद्ध हिंदी का प्रयोग किया है और हिंदी हिंदी के शब्द हैं, अंग्रेजी के शब्द हैं, उर्दू के शब्द हैं, संस्कृत के शब्द हैं, इन शब्दों का प्रयोग, यानी बोलचाल की। अगला आप क्या लिखेंगे, बोलचाल की भाषा है, सब हेडिंग रहेगी। आपके लिए हरिशंकर परसाई जी ने इस निबंध में भाषा का मुख्य तेवर बोलचाल की भाषा का ही प्रयोग है, यानी जो मुख्य भाषा कैसी बनी रही, मुख्य बोलचाल की भाषा रही, लेकिन उस बोलचाल की भाषा में उन्होंने उर्दू के शब्दों का प्रयोग, हिंदी के शब्दों का प्रयोग, अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग, संस्कृत के शब्दों का प्रयोग, तत्सम और तद्भव भी उन्होंने इसमें कहीं न कहीं प्रयोग किए हैं। इसके बाद सब सब लिखने के बाद हम क्या लिखेंगे, निष्कर्ष लिखेंगे। सभी में आपको निष्कर्ष लिखना जरूरी है, बिना निष्कर्ष लिखे कोई भी क्वेश्चन कंप्लीट नहीं होता है। हर क्वेश्चन में आपको निष्कर्ष तो लिखना ही पड़ेगा। आखिरी में हम जब निष्कर्ष लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, हरिशंकर परसाई जी के व्यंग्य निबंध की संरचना शिल्प में शैली व्यंग्यात्मक उन्होंने पे, यानी हरिशंकर परसाई जी ने इस व्यंग्य निबंध में अगर हम संरचना शिल्प की बात करें तो उनकी जो शैली हमें व्यंग्यात्मक शैली का उन्होंने प्रयोग करते हुए देखते हैं और उनकी भाषा बहुत ही सहज है, सरल है और वो कहीं के व्यंग्यात्मक भाषा में तो बात करते हैं। और इन अगर भाषा की अगर बात करें तो कहीं कहीं उन्होंने संस्कृत के शब्दों का प्रयोग, हिंदी के शब्दों का प्रयोग, अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग, संस्कृत के शब्दों का प्रयोग हमें करते हुए दिखाई देते हैं। इन और कहीं कहीं उन्होंने कई सारी त्रुटियों के और कहीं कहीं हरिशंकर परसाई जी जब व्यंग करते हैं तो कहीं कहीं तत्सम तद्भव शब्दों का प्रयोग करें। और दूसरी जो खास बड़ी बात है, हरिशंकर परसाई जी व्यंग करते हुए व्याकरण, व्याकरणों का भी ध्यान नहीं देते हैं, आधे अधूरे शब्दों का प्रयोग करते हैं और कहीं न कहीं यह निबंध बहुत ही महत्वपूर्ण माना। हरिशंकर परसाई जी ने जब इस व्यंग निबंध के द्वारा समाज में जिस प्रकार समाज में जो लोग धर्म का सहारा लेकर के, रिलीजन का सहारा लेकर के या किसी धार्मिक चीज़ का या भगवान का या किसी धार्मिक पौराणिक कथा का सहारा लेकर के कहीं न कहीं अपने गलत कामों को, गलत कुकर्मों को या दो नंबर के काम को या गलत कृत्यों को कहीं न कहीं करने के लिए धर्म का सहारा लेते हैं, रिलीजन का सहारा लेते हैं, ऐसे लोगों पर हरिशंकर परसाई जी उन पर कड़ा कटाक्ष करते हुए हमें कहीं न कहीं नजर आते हैं। ये आपको क्या लिखना पड़ेगा, निष्कर्ष लिखना पड़ेगा। देखिए जो हमारी बुक है, देखिए BHDLA 138, उसमें जो चैप्टर नंबर 2 है वैष्णव की फिसलन। वैष्णव की फिसलन में क्वेश्चन हर ये क्वेश्चन हर ये जो क्वेश्चन है, जैसे यहाँ पर वैष्णव की फिसलन है, किसी में जैसे पूस की रात हो गया या बहुत बड़ा सवाल हो गया, हर चैप्टर में आपको कहीं न कहीं संरचना शिल्प देखने को मिलेगा। जब आप संरचना शिल्प लिखेंगे तो आपको इसी आधार पे संरचना शिल्प, यानी आपको संरचना शिल्प ऐसे ही लिखना पड़ेगा। इसी जो फॉर्मेट है संरचना शिल्प लिखने का फॉर्मेट आपके लिए यही बना रहेगा। सबसे पहले आपको क्या लिखनी पड़ेगी, भूमिका। कोई जब भी संरचना शिल्प किसी भी चैप्टर का आएगा तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, भूमिका लिखेंगे।
उसके बाद क्या लिखेंगे आप, शैली लिखेंगे। शैली क्या होती है और शैली का मतलब क्या होता है और उसमें कौन सी शैली है वो लिखेंगे। जो शैली होगी उसको कहीं कहीं डिफाइन करके अलग लिखना पड़ेगा। जैसे इसमें व्यंग्यात्मक शैली थी तो आपको डिफाइन करके लिखना पड़ेगा कि व्यंग्यात्मक शैली है और कुछ एग्जाम्पल के साथ बताना पड़ेगा कि व्यंग्यात्मक कहाँ कहाँ पर उन्होंने व्यंग्य किया है। फिर आप लिखेंगे जब उन्होंने व्यंग्य किया हरिशंकर परसाई जी ने तो किन पर व्यंग्य किया, किन लोगों पर व्यंग्य किया। जैसे उसमें व्यापारियों पर आपकी हेडिंग बनेगी, व्यापारियों पर व्यंग्य है। फिर हरिशंकर परसाई जी की व्यंग्यात्मक शैली की कुछ विशेषताएं हैं तो उन विशेषताओं को अलग करके लिखना पड़ेगा। फिर आपको क्या लिखना पड़ेगा, हमारी जैसे शैली लिखी, फिर हमारी आ जाएगी भाषा। भाषा में क्या लिखेंगे कि उस जो कवि है, जो राइटर है, उसने कौन कौन से शब्दों का प्रयोग किया है। तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, अंग्रेजी के शब्द, उर्दू के शब्द या फारसी के शब्द, मुहावरे हैं, लोकोक्तियाँ, क्या क्या उसने यूज किया है, कौन कौन से शब्द हैं। फिर उन सारे शब्दों को आपको अलग अलग करके, अंग्रेजी के शब्द कौन कौन से प्रयोग किए हैं वो सारे डिफाइन करके लिखो। संस्कृत के शब्द कौन कौन से प्रयोग हैं उनको अलग अलग डिफाइन करके लिखो। उर्दू के शब्द कौन से उनको अलग करके लिखो। यानी सबको आपको अलग अलग करके इसमें डिफाइन करके, अगर उन्होंने उसने मुहावरा यूज किया है तो उन मुहावरों को आपको लिखना पड़ेगा कौन सा मुहावरा यहाँ पर यूज किया गया है। अगर लोकोक्तियाँ बोली गई हैं तो लोकोक्तियों को लिखो। यानी कहने का मतलब है जिन जिन चीज़ों का यूज किया उनको अलग अलग सब हेडिंग बना करके आपको लिखना पड़ेगा और लास्ट में आपको निष्कर्ष लिखना पड़ेगा और निष्कर्ष के साथ ही आपका पूरा ये जो क्वेश्चन होगा कंप्लीट माना जाएगा। देखिए 20 नंबर का क्वेश्चन रहेगा और 20 नंबर के क्वेश्चन लिखने के लिए कम से कम आपको 5 या 6 पेज लिखना पड़ेगा। और जो मैंने फॉर्मेट बताया है संरचना शिल्प लिखने का, यही फॉर्मेट हर चैप्टर में अगर संरचना शिल्प पूछा जाता है तो इसी फॉर्मेट में कहीं न कहीं आपको लिखना पड़ेगा। हर चैप्टर की शैली आपको अलग देखने को मिलेगी, ठीक है। हर चैप्टर में शैली अलग-अलग बदल जाएगी। कहीं पर आपको वर्णात्मक शैली मिलेगी, कहीं पर आपको कहीं अगर हम वैसे बात करें यथार्थवादी शैली है, कहीं पर आपको चित्रात्मक शैली, भावनात्मक शैली, शैलियाँ कई प्रकार की होती हैं। तो विषय अनु-, विषय अनुकूल शैली, तो कई प्रकार की शैलियाँ होती हैं, वो अलग-अलग शैलियाँ रहेंगी। और भाषा जो वहाँ पर बोली गई उस चैप्टर में, जो लेखक है, जो कहानीकार है, कौन सी भाषा बोलता है, और उस भाषा को भी आपको लिखना पड़ेगा। उसको जब भी संरचना शिल्प पूछा जाएगा, इसका मतलब पूछा जा रहा है कि इस चैप्टर की भाषा कैसी है और इस चैप्टर की शैली कैसी है, तो आपको भाषा और शैली दोनों लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको क्या लिखनी पड़ेगी, भाषा और शैली दोनों को लिखना पड़ेगा। तो BHDLA 138 Hindi की जो आपकी बुक है, ठीक है, B A G second year में, B A G second year में जो है, और इसमें आपको हिंदी साहित्य और विविध विधाएँ BHDLA 138 B A G second year में जो आपको हिंदी को, उसमें जो चैप्टर नंबर 2 है वैष्णव की फिसलन, उसमें एक क्वेश्चन हर, हर चैप्टर में से क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा कि उस चैप्टर को आपकी संरचना शिल्प लिखना पड़ेगा। तो संरचना शिल्प जैसे मैंने आपको बताया है इसी प्रकार का लिखना पड़ेगा। सारा सभी चैप्टरों के लिए फॉर्मेट आपके लिए यही बना रहेगा। तो आशा करता हूँ आप सभी चैप्टरों की इसी प्रकार से आप संरचना शिल्प और भाषा शैली को लिख लीजिए, ताकि आपके एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आएँ, आप एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा अंक को अंक को अर्जित कर सकें और आप अच्छे नंबरों से पास हो सकें। हमारी क्लासेस भी चल रही हैं और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी क्लासेस को भी ज्वाइन कीजिए, ताकि आपको क्लासेस ज्वाइन करके वहाँ पर मैं आपको ज़्यादा पढ़ा सकूँ और ज़्यादा बेहतर बता सकूँ। तो आप सभी के लिए इस वीडियो को अब कहीं कहीं हमें यही समाप्त करना पड़ेगा, क्योंकि जो हमें बताना था हमने आपको पूरी चीज़ें बता दी। हर चैप्टर की जो आपको संरचना शिल्प लिखना है, आप संरचना शिल्प को इसी प्रकार से ही लिखने का प्रयास कीजिए। आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं, एग्जाम में आप सब खूब नंबर अर्जित कीजिए। ठीक है, थैंक यू सो मच. इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और हमारे साथ बने रहिए और हमें हमारी क्लासेस को भी अटेंड कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.